So welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करने वाले हैं इंडिया की मोस्ट लवेबल एसयूवी जो है, वो है महिंद्रा बोलेरो। तो महिंद्रा वालों ने इसका फेसलिफ्ट निकालने का सोचा है, जो कि एंड ऑफ 2021 या फिर स्टार्टिंग ऑफ 2022 में आ जाएगा इंडिया में। तो काफ़ी चेंजमेंट किया है इन्होंने लुक और इंटीरियर में इसके। तो फ्रंट से अगर बात करेंगे हम तो आपको इसमें मिलता है एग्रेसिव क्रोम ग्रिल आगे से, नीचे फॉग लैम्प्स आपको इसमें देखने को मिलेंगी। एक्सपेक्टेड प्राइस जो है गाड़ी की वो है eight point five zero lakh से लेकर नाइन पॉइंट फाइव लैक्स तक एक्स शोरूम प्राइस। तो इसके जो मार्केट में राइवलरी चलेगी वो है मारुति सुजुकी विटारा ब्रेजा से चलेगी, टाटा नेक्सन से चलेगी और फोर्ड इको स्पोर्ट से चलेगी, क्योंकि इसका बॉडी साइज़ जो है मेरे को लग रहा है थोड़ा सा कम किया है इस बारी। तो इंजन आपको जो मिलेगा B S six compliant engine मिलेगा, fourteen hundred ninety eight C C का वन पॉइंट फाइव लीटर में M Hawk seventy five three cylinder engine आपको इसमें मिलेगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करेगा seventy five B H P और टॉर्क जो गाड़ी प्रोड्यूस करेगी वो है two hundred ten N M का टॉर्क। माइलेज जो आपको मिलेगा वो सिक्सटीन के एम पी एल का मिलेगा। ट्रांसमिशन जो मिलेगी आपको इसमें फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिलेगी। टू व्हील ड्राइव में आपको ये गाड़ी मिलेगी, लेकिन रेयर व्हील ड्राइव ऑप्शन में आपको इसमें मिलेगा। काफ़ी अच्छा चेंजमेंट किया है, काफ़ी प्रीमियम बना दिया गया है इसको। तो फ्रंट से अगर बात करेंगे एलईडी हेडलैम्प्स आपको इसमें मिल जाएगी क्यूबिकल डिज़ाइन में। नीचे आपको फॉग फॉग लैम्प्स इसमें देखने को मिल जाएगी। आगे एक स्कफ प्लेट मिल जाएगी जो कि काफ़ी एग्रेसिव लुक इसको बनाता है गाड़ी का। साइड से कुछ हद तक आपको महिंद्रा थार की तरह दिखेगी ये। नीचे आपको अलॉय व्हील्स आपको इसमें मिल जाएंगे। तो काफ़ी सारे डिज़ाइन चेंज किए हैं इसमें। साथ ही साथ आपको इसमें बॉडी ग्लाइडिंग देखने को मिल जाएगी, काफ़ी अच्छी बॉडी ग्लाइडिंग देखने को मिलेगी। तो महिंद्रा वालों ने काफ़ी अच्छा चेंजमेंट किया है इस बारी। इंटीरियर जो है इस गाड़ी का मेन चीज़ इंटीरियर, काफ़ी अच्छा इंटीरियर देखने को मिलेगा आपको इसमें। तो फ्रंट से अगर बात करेंगे तो आपको इसमें मिलेगा म्यूज़िक सिस्टम, जो कि टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको इसमें मिलेगा ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल के साथ। साथ ही साथ आपको इसमें आर्मरेस्ट देखने को मिलेगा। थ्री स्पोक स्टीयरिंग व्हील आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ आपको रियर एसी वेंट्स भी देखने को मिल जाएंगे इसमें। Powered by M Hawk seventy five engine मिलेगा आपको इसमें। गाड़ी का ओवरऑल लुक काफ़ी अच्छा है।